मेरा प्रेजेंटेशन दिख रहा है अभी येस येस अभी कितने पार्टिसिपेंट्स है सब मिला के अभी 52 ओके शुट वी स्टार्ट नाओ येस तर्ट नाओ येस तर्ट का नया नया रिटर्न आया तब काफी लोगों की एक लिस्ट टैक्सपेयर और उनके चार्टेड अकाउंटन्ट की परिस्तिती कुछ ऐसी थी जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रही है पहले जीएस टीर वण टू थ्री बहुत लंबा प्रोसेस था रिटर्न कंप्लाइंस का वन में सेल रिजिस्टर अफ्लोड करो फिर टू में पर्चेज रिजिस्टर अफ्लोड करो वन का रिफ्लेक्शन पहले टैक्सपेयर जो कस्टमर है रिसीपियंट है उसको दिखेगा रिसीपियंट को जो पास बखेगा है थिर जो कर्स रखेगर करेगा बाले टैक्सपेयर फिर फिर उसमें या तो कर्एंट खेंगा नहीं करेगा वो बेसस पे यस टीर थीJam का फैलिंग थर आक्टोबर 17 के आसपस तक गवर्मेंट ने रियलाइज किया यह प्रोसेस पॉसिबल नहीं है। इन्वोईस लेवल पे जो मैचिंग करने की कोशिश थी। आप सबको पता है कि वैट एरा में भी मैचिंग होता था। महारस्टर वैट में हम मैचिंग करते थे। बट वह मैचिंग प्रियोडिसीटी वाइज होता था। यह अर्ली एक बार होता था। 302 का हम नोटिस निकालते थे इस्यू बेस्ट कि इतना अनमैच्ट है। यह वाज़वेस अ बेटर वेज़ए उफ मैचिंग। बट नेवर्थलेस अब गवर्णमेंट ने सोचा यह मैचिंग को हम लाइव रखते हैं। और एवरी मंथ यह मैचिंग आटोमाटिक होना चाहिए। जो क्रेडिट क्लेम कर रहा है कस्टमर रेसीवर। उसको हम वही पे स्टॉप कर देते हैं। जो लीकेज जो फ्रॉड होता था वह हम वहीं प्रेस कर देते हैं। पर इंडस्ट्री में काफी रेप्रेसेंटेशन हुआ देट इन्वाइस लेवल डेटा पे पर्चेस साइट का मैचिंग एवरी मंथ करना बहुत मुश्किल है। जो आज हम सब बहुत अच्छे से वाकिफ है। जी एस्टी एर वन पहले भी था अभी भी है और जी एस्टी एर वन फाइल करना इजी इसलिए है। जो सप्लायर फाइल कर रहा है वह बहुत अच्छे से जानता है कि उसकी आइटम्स क्या है। और पर्चेर एजिस्टर में इतने सारे आइटम्स आते हैं इतने सारे इसे सारे अचिसीन कोड आते हैं। विच मेक्स पीपल अबिट कन्फूस्ट एक सेशन में पूरा कंप्लाइंस करना मुश्किल है यह पूरे ट्रेनिंग को एक से ज्यादा सेशन में दो या तीन सेशन में इसको बाइफर्गेट कर देंगे सो हमारा ट्रेनिंग प्लाइन क्या है रिटर्न अंडर जीएस्टी जो रेगूलर पिरियोडिक रिटर्न टैक्सपेर फाइल कर रहा है जो आप और हम जानते हैं दो रिटर्न है जीएस्टी और वन और थ्री वो डिक्लेर करूंगा और इसका जो प्लस माइनस का मैट्स होगा अगर लाइबलिटी ज्यादा है इन्पूट कम है तो टैक्सपेर टैक्स भरेगा अगर लाइबलिटी कम है और इन्पूट ज्यादा है तो टैक्सपेर केरी फावड करेगा आप सबको पता है कि अनलेस एक एक्सपोर्टर के अलावा अगर मेरा इन्पूट आउट्पूट से ज़्यादा है जो मेरा सेट ओफ है तो मैं रिफंड क्लेम नहीं कर सकता हूं यह चीज वैट से अलग है वैट में एक्सेस से टॉफ रिफंड के इसाब से ख्लेम कर सकते थे पर जी एस्टी में जो भी एक्सेस क्रेडिट है it cannot be claimed as refund unless 2-3 scenario है जहां refund मिलता है export में मिलता है zero rated supply मतलब अगर SCZ unit को supply हो रहा है तो मिलता है और अगर मेरा sale का rate tax rate मेरे purchases के tax rate से कम है inverted duty structure जिसको बोलते हैं तो मैं refund claim कर साथ है तो broadly एक taxpayer जब return file करता है तो वो अपनी net liability declare करता है that is liability on sale minus all the inputs he gets from his purchases and expenses PST में returns का जो features है वो quickly हम देख लेंगे सब returns electronic है and standard procedure है पहले क्या होता था महाराष्ट में 231, 232, 233 फाइल करते थे 704 फाइल करते थे गुजरात में 201 A, B, C फाइल करते थे फिर वहां पे 217 नंबर का वाइट ओडिट रिपोर्ट था हर state का अलग format था दिल्ली में अलग, चंदिगर में अलग, हर state का e-way bill हलाग कि महाराष्ट में कभी था नहीं, लेकिन वे-विल का concept था, every state had different ways of complying with the state level VAT and CST बट CST में क्या हो रहा है, वही भी state का काम आप करो आज आप महाराष्ट में ऑफिसर हो, कला अगर गुजरात जोइन करते हो और टैक्सपेर भी आज उसका महाराष्ट में बिजनेस है, कल वो गुजरात में चैलू करता है, दोनों जगह उसको same type का return फाइल करना है रिटन्स टैक्सपेर कैसे फाइल करता है एक तो बहुत सिंपल है, पोर्टल में जाओ और सेल बिल, इन्पुट सेट ओफ, सब मैनूली पंच करो, कौन कर सकता है, जिसके ट्रांजेक्शन कम है Chartered Accountant, हम लोगों के महिने के 10-20 बिल होते है, हम जाके मैनूली पंच कर सकते है दूसरा option है, offline utility, गवर्मेंट ने एक offline utility प्रोइड किये which is nothing but an excel template, वो excel template में आपका sale register आप डाल दो, वो sale register डालने के बाद उसका json file generate होता है, जिसके लिए एक software दिया गया है और वो json file जैसे ही आप login करके upload करते हैं, फूरा data total में चला जाता है third party softwares available है market में जो शायद और भी easy बना देते हैं, जो accounting software है, taxpayer का, उससे link होके easily data pull करके and generally जो काफी बड़े organizations है, जहांपे यह सब excel में data punch-wunch करना, may not be so simple In such cases, you use these third party softwares. Types of returns are linked to activity of the person, मतलब क्या है, जो normal dealer है हो, one or three भी file करता है, जो composition है हो GST error, CMP file करता है, जो TDS है, TDS की activity है तो उसके लिए अलग return है, TCS के लिए अलग return है Okay, सबसे important चीज़ जो as an officer you have to realize There is no concept of revise returns हमारा 231 revise होता था, बट GST का कोई भी return revise नहीं होता है अगर एक महिने के return में कुछ भी गलत हुआ है, कुछ भी miss हुआ है, कुछ ज्यादा चला गया है, कुछ कम claim हुआ है उसको सुधारनी के लिए वो particular period का return आप revise नहीं कर सकते हैं वो next period के return में balance 90 rupees जो short sale दिखाया था उसने वो next period के 3B में दिखा देगा अभी इसमें अलग-अलग scenario हो सकते है मानो उसने 10 रुपया 1 में भी गलत दिखाया है और 3B में भी गलत दिखाया है या 1 में सही दिखाया है, 3B में कम दिखाया है या 3B में सही दिखाया है, 1 में गलत दिखाया है तो जब मैं reconciliation word यूज करता हूँ what is important is this reconciliation ideally should tally at the end of the year पर as an officer क्या ये ज़रूरी है कि आप every month ये reconciliation करें जब आप लेके कोई audit ये assessment लेके बैठते हैं तो क्या yearly आप ये reconcile कर लेंगे तो is it enough और आप जो excel sheet में as per 1, as per 3B, as per books करेंगे तो आपको मंतली करना चाहिए क्या है अभी ये question का answer अगर कोई दे सकता है थे न यूवान्मूट योसेल्फ एंड स्पीक थोड़ा इंट्रेक्टेव रहेगा तो इक विल बी मोर इंजोएबल अलसो कोई भी पार्टिसिपंट कर दिख रहे हैं कोई तो बन्मूट करके मेरेको बताएगा अगर मेरा question clear नहीं है तो मैं question repeat कर देता हूँ येस प्लीज रिप्टर प्लीज मेरा question यह है कि कभी कभी taxpayer गलती यह करता है कि उसने 100 रुपे की जगट दस रुपया सेल दिखा दिया पर्टिकुलर रिटन में मंतली फाइलर है वन में उसने 100 ही दिखाया लेकिन थ्रीवी में गलती से उसने 10 दिखाया में के महिने में उसने 3 वी में जो एपरिल का 90 शॉट दिखाया था सौ सेल था दस दिखाया उसने में में दिखा दिये अब जब अगर मैं पूरा एन्यूली देखूंगा तो रिकनसेल हो जाएगा क्योंकि 100 रुपया सेल उसने कोई ने कोई रिटन में तो दिखायी दिये एज अन ओफिसर इज इस इंपॉर्टेंट फॉर यू इस इस माई क्वेस्टिन नाओ एक ओफिसर के से से आपको मंतली रिकनसीलेशन करना चाहिए या एन्यूली रिकनसाइल करेंगे और टैली हो गया चलेगा चलेगा सराइंड वोली भी रिकंसल कर सकते तो आपको पता कैसे चलेगा क्योंकि 90 रुपय पर टैक्स तो उसने लेट बराए तो अन्यूली तो टैली हो जाएगा cop Sense से सौ रुपया है थ्रीवी में दस रुपया में में दिखाया 90 रुपया, दस रुपया एपरिल में दिखाया है 90 रुपय में दिखाया, तो एस पर थ्री भी भी सेल टैली हो गया तो जो 90 रुपे पर टैक्स उसने एक मेहना लेट भराया है उसके इंट्रेस्ट का क्या होगा एवरीबड़ी गेटिंग मैं पॉइंट तो इट इस नॉट यॉर वर्क डेजन स्टॉप बाई रिकनसाइलिंग ओन एन अन्युल बेसिस आपको हर मेने का रिटर्न लेके टैली करना पड़ेगा उक्सक अकाउंट्स में कितना सेल है 100 रुपया एप्रिल में कितना दिखाया 10 रुपया 90 रुपया क्यों नहीं दिखाया आगे दिखाया है क्या में में नहीं दिखाया जून में नहीं दिखाया जुलाई में नहीं दिखाया पूरे साल नहीं दिखाया 9 में दिखाया क्या अच्छा 9 में नहीं दिखाया औडिटर ने 9C में पॉइंट आउट किया क्या आप समझ रहे हैं I am trying to build a base for us to learn 9 for us to learn 9C यह simple example से मैं आपको यह बोलना चाहता हूं that reconciling data is extremely important but how will you reconcile data कैसे अभी मैडम ने बोला कि नहीं कुछ जरूरत नहीं है annually reconcile हो गया कोई problem नहीं है but अगर आप annually जाएंगे तो monthly जो tax late pay किया है वो आपको पता ही नहीं चलेगा what my point everybody is with me yes yes sir absolutely and the last feature is uploading invoice level information GSTR1 में invoice की हरेग detail जाती है except HSN code नहीं जाता है but otherwise invoice number date taxable value CGST, SGST, IGST, CES and total invoice value so broadly यह features है return compliance under GST बहुत सारे type के returns है जैसे मैंने आपको बताया based on the activity of the taxpayer there are various returns which he has to file but most importantly GSTR1 and 3B one had details of outward supplies 3B a monthly return CMP08 quarterly statement come challenge by composition taxpayer GSTR4 GSTR5 non-resident taxable person GSTR6 input service distributor GSTR7 TDS return GSTR8 TCS statement by e-commerce operator GSTR9 annual return GSTR9 reconciliation statement सबसे important current situation में जो compliance का ecosystem बोलते हैं okay ecosystem आप समझते हैं जो environment है उसमें एक तो statement of outward supplies है GSTR1 sale register पूरा upload गरना है उसको taxpayer को second is monthly return GSTR3 B supplier में जो जो GSTR1 में invoice level information customer का नाम जो sale register में दिया है उसका reflection 2A में customer को दिखता है okay और और एक statement है 2B यह दोनों क्या चीज़ है इनमें difference क्या है वो towards the end we will see but basically 90% taxpayer यह ecosystem में अपना compliance करते हैं तो आप भी जब कोई taxpayer का audit करते हैं तो यह broadly 4 form है जो सबसे important है with this now we will do GSTR 1 details of outward supplies okay before I move forward can somebody just unmute and tell me what is GSTR 1 आपके हिसाब से Hindi में English में जो language आपको जमता है if you could just tell me your version what you understand by GSTR 1 पुझे थोड़ा और उसमें एकपोर्स कितने हैं यू आइडेंटिफाइड सेल्स हम लोग को कौन से कौन से सेक्शन में सेल्स है डीलर के वो आइडेंटिफाइ होता है और थ्रीबे में अपना पेमेंट और आइटीसी वो इंफरमेशन आ जाता है तो फिर सेल्स डस्टर को मुठ सारे इस्षों में तोड़ा जाता है बलग अपलोड करता हूं तो उसको क्लासिफाइड करके अपलोड करना पड़ता है जैसे एक्सपोर जीरो रिट आलग क्लासिफाइड होता है जैसे मैंश प्लडीच में एडनेम एक नॉर्मल सेल रेजिस्टर होता है जैसे आप जाते हैं कोई भी टैक्सपेर के हैं वो सेल रेजिस्टर देगा बट जब वो सेल रेजिस्टर को जी एस्ट एर वन में डालता है उसको काफी क्लासिफिकेशन करना पड़ता है जब मैं क्लासिफिकेशन बोलता हूं उसका मतल द्टेल्ब क्या है कि बिजनेस hacks का कस्टेमर भी मिस्ती उललर जेसंती उल्डर है तो उसको ऐलग कर देना पढ़ता है सिर जहां उसको अलग कर दे गा जा उसना एक्स्पर्ट सब्सोंत कर देगा ἡगउंदा तो उसको अलग कर देगा जब आप टैक्सपेर का सेल रेजिस्टर लेंगे आपको जीस टेर वन के प्रिंट आउट से मालूम नहीं पड़ेगा कि ए सेल रेजिस्टर कहां क्या दिख रहे है तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर जीस्टर वन का प्रिंट निकालेंगे उससे कुछ भी नहीं पता चलेगा आपको टैक्सपेर को बोलना पड़ेगा कि यह जीस्टर वन जो आपने फाइल किया है उसका एक्सेल शीट दीजिए एक्सेल शीट इसली डाउनलोड होता है वो उतिलिटी से आप जो जैसन डाउनलोड होता है उसको कनवर्ट करके आप एक्सल में भी ले सकते है तो आम जिस्ट राइं प्रदर इन्वेस्टिगे वाट यस फाइल क्या आप अगर जीस्टर वन का फॉर्म ब्लैंक से इट विल गिवी ओनली टोटल्स इट विल नॉट गिव यू वाट इस गॉन इंसाइड ओके सो हम फॉर्म के अंदर जाने से पहले स्टैटूटरी प्रोविजन पढ़ लेते हैं ओके जीस्टियर वन कोई भी अगर compliance taxpayer के उपर करने का obligation है तो उसका statutory backing होना चाहिए जो law है law has to tell the taxpayer to do it okay so section 37 of the CGST act parallel section MGST act में भी होगा I am reading out this section every registered person जो जो रेड में मैंने highlight किया उतना ही मैं पढ़ रहा हूं क्योंकि उतना ही relevant है for the purpose of understanding okay every registered person shall furnish the details of outward supplies effective during a tax period on or before the 10th of the month succeeding the said tax period यह में stop करते हूं आप देखेंगे तो word tax period use किया गया है tax period use करते हैं का मतलब क्या है वो taxpayer का tax period monthly भी हो सकता है quarterly भी हो सकता है so what the law says that आपका tax period जैसे ही खतम होता है और next month चालू होता है उसके 10th day तक आपको GSTR 1 फाइल करना है वो form GSTR 1 है वो rule 59 से आता है मैंने नीचे highlight किया हुए now I will read it again every registered person shall furnish the details of output supplies effected during a tax period on or before the 10th day of the month succeeding the said tax period and such details shall be communicated to the recipient customer तो जो first part है वो बोलता है कि आपको अपना sales register GSTR 1 में upload करना है monthly quarterly जो भी हो जैसे ही आप लोड अपलोड करते हैं उसका communication customer को जाना चाहिए customer को कौन से form में जाता है come on someone answer other than Smita madam can someone answer please जाएगा 2A exactly so 2A कहां से आ रहा है section 37.1 से 37.1 बोलता है that जो supplier है वो अपना sales register GSTR 1 में file करेगा जैसे ही वो sales register फाइल करता है उसका reflection customer को GSTR 2A में दिखना चाहिए फिर what does the second proviso say that commissioner has right to extend this time limit आप सबको पता है 10th due date नहीं है वो due date 11th है which has been extended by notification rule 59 पढ़ते है कोई भी statutory provision form का नाम नहीं देता है कुछ नहीं देता है कब करना है क्या करना है statute खाली यह बोलता है कि आपको sale की detail furnish करनी है कैसे करनी है वो हमेशा rule delegated legislation जिसको बोलते है वो हमेशा rule बताता है प्रूली जब प्रूल डागिया है वो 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 बोल यह बोल रूंट आगिया है so what does the rule say that section 37 आपको बोलता है sales register upload करो sales की detail upload करो उसको form GSTR 1 में upload करना है और depending on the notification monthly या quarterly करना है sub rule 2 the registered person required to furnish return for every quarter may furnish details of outward supplies for the first and second month of the quarter up to a cumulative value of 50 lakhs in each month using invoice furnishing facility अब जैसे मैंने बोला कि कुछ taxpayers को quarterly GSTR 1 file करने का option दिया गया है बट इसका मतलब क्या है 37 1 बोलता है आप supply का details file करो और recipient को 2a में inward का detail दिखेगा बट अगर कोई quarterly taxpayer अपना GSTR 1 quarter खतम होने के बाद file करेगा तो उसके customer को 2a में दिखेगा ही नहीं अब file करना है लेकिन अगर आपको आपके invoice की details फिर भी मनली file करनी है तो आप IFF मनले invoice facilitation invoice furnishing facility use कर लीजे कोई दिकत नहीं इदर problem क्या है the problem that I see here or the problem that we face is अगर मुझे invoice facility furnishing facility use करनी है तो मैं GSTR 1 क्यों फाइल ना करना है okay so now this is not something which I am training you to do I am just trying to tell you that because of this IFF concept क्योंकि customers के ITC पे restriction है based on 2A में क्या दिख रहा है तो काफी customers जो है काफी taxpayers जो है वो अपने vendors को suppliers को बोलेंगे बस मेरे 2A में नहीं दिखेगा तो मैं तुमको tax नहीं दूंगा पैसा नहीं दूंगा उसके वज़े से दो काफी लो quarterly filing में they are allowed to do quarterly filing they are not doing it because their customer will say मेरे 2A में नहीं दिखेगा तो मेरे credit नहीं मिलेगा so that is a slight you can say the negative part of the quarterly QRMP scheme but anyways we will come back the fact is that अगर कोई quarterly filer है तो उसे अपने invoices की details जितनी invoices उसको upload करनी है IFF से वो upload कर सकता है so what are the due dates for filing GSTR 1 अगर 5 करोड तक है तो वो quarterly filing करेगा पांच करोड के उपर के case में वो monthly filing करेगा quarterly के लिए 13th of the month following quarter end होते ही तेरा तारिक तक उससे GSTR 1 file करना है और monthly के लिए 11th due date है नीचे कुछ notifications number लिखे है recently April और May की due dates extend की गई थी because of the condition or the circumstances of its situation which यह PPT आपसे शेर किया जाएगा तो तो notifications आप बाद में भी देख सकते हैं so these are the basic due dates let us quickly go through what is the content what are the tables of GSTR 1 तो पहले table number 4 आता है जहां taxpayer सब अपनी बी-टू-बी आउटवर्ड supplies बी-टू-बी sales declare करता है जो जो उसने sale किया है और सामने वाला जो customer है वो भी GSTR में registered है तो यह सब invoice level information वो table 4 में plot करेगा टेबल 5 में बी-टू-सी इंटर-स्टेज लाज invoices इसका मतलब क्या है सेल कस्टमर को है customer registered नहीं है लेकिन customer दूसरे state में है और invoice की value धाई लाग से जाना है तो टेबल 5 में उसका invoice number वग्यार invoice table information provide करना परते है टेबल नमबर 6 इस dedicated to all your zero rated supplies ओके आपका एक्सपोर्ट आपका एक्सपोर्ट सब यहां पर है टेबल नमबर 7 में सब B2C small मतलब जो सेल कस्टमर को है वो customer मतलब जो registered customer नहीं है और invoice value dialogue से कम है इंटर स्टेट में और अगर within the state है तो कोई limit नहीं है सब B2C इदर जाएगा credit note debit note जो है plus minus करके net figure डालना है rate wise और place of supply wise हम लोग वो tables पे आएंगे I am just giving you overview right now 8 में सिर्ख Neil exempted non GST की detail देनी है अभी नाइन है अमेंडमेंट टेबल जिससे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि एप्रिल महिने में invoice level information गलत गया था में में और GSTR 1 में मानो GSTR 1 में भी गलत गया ठीक है यह किस्ट यह वन में भी दस रुपया सेल दिखाया है अभी उसको करेक्ट करना है तो रिवाइज रिटन तो हो नहीं सकता है नाव संब्डी एस तो अन्म्यूट एन आंसर ओके संब्डी एस तो अन्म्यूट एन आंसर प्लीज एप्रिल महिने में सौ रुपय का बिल है लेकिन दस रुपया GSTR 1 में गया है कौन से टेबल में गया होगा कि क्या संब्डी अन्म्यूट एन अन्सर प्लीज कि स्मित्ता मैडम आप ही बता दीजिए थोड़ा रिपीत कीिजे अगर अमेंड्मेंड हे तो फिल को दिखाया गया है हो आप फॉर्स्ट में यहाएगास से इक ठीबल फॉर्स पोर्इभा डॉर्स्स आटा ओफिसर्ट अभी लेकिन कोई मुझे आंसर नहीं दे रहा है, मैं किसी को देख नहीं पा रहा हूं, अगर auditorium होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, बट यहां पर स्क्रीन के सामने देख के बात करना बहुत बोरिंग हो जाता है, और स्क्रीन के मुझे सिर्फ सुनना भी बोरिंग होता है, आपकी मेहनत दिख रही है, सब लोग अभी दो तीन साल से तो यह सब कर रही है, सब रिपुएंट अब मतलब सब पता है, लेकिन आप से सुनना चाथे तो फट्ड़ा है, ऐसे मुझे लग रहा है, नब लेकिन आप पुछे दो इसे कुछ नहीं आपके तयारी अच्छी लग रही है इंटम डिटेल में कर रहे है तो बहुत अच्छा लगा है तो हम लोग देख रहे हैं हमारा अलग अंगल आता है आपका अलग आगल आ रहा है वी हम लोग इंजोई मतलब भी हम लोग को सम्ह अलगे है तो हम लोग तो है तो लुट अच्छी यूट टीकि शीर माधिश्रियों शीयर यूट एस मैम नमसकार येस नमसकार व मैं जाद्र्व आड करना चाहूं कि मेरे लिए बहुत अच्छा सेशन है क्यूंकि थूट ग्वाद ग्सी इंट्रॉट्च्ट्ट्ट्स कि अप्रिल महीने में जब दस रुपे का गलत सेल एंट्री टैक्सपेयर ने टेबल 4 में डाला था रिवाइज रिटर्न एप्रिल का नहीं हो सकता है तो टैक्सपेयर के पास ऑप्षन है कि जब वो में का जीएस्टीर 1 फाइल करेगा तब वो टेबल 9 में वो 90 रुपीज डिक्लेर करेगा अब यह 90 रुपीज डिक्लेर नहीं करेगा व आप सब लोग बहुत ध्यान से सुनिये आई केनाट गीव डिफरेंस ऑफ 19 जीएस्टीर 1 में मुझे पूरा करेक्ट इन्वोइस फीर डालना पड़ेगा तो जब आप जीएस्टीर 1 का प्रिंट लेंगे तो वहां 100 रुपया दिखेगा अब आप टोटल मारेंगे तब बो इसकी सही वैल्यूस डालनी पड़ती है everybody is getting this point it is very important GSTR 3 में 90 जाएगा लेकिन GSTR 1 में 100 का पूरा वैल्यू जाएगा अमेंडमेंड में आपको फिर देखना पड़ेगा इसके पहले कितना डिकलेर किया था so that is an exercise which taxpayer will reconcile and give you okay so table 9 में amendments किस चीज़ का होगा जाँ जाँ invoice level information गई है वाँ वाँ invoice level information कौन से कौन से tables में जाती है table 4, 5 और 6 में so amendment in table 9 also will happen to whatever is declared in earlier tax period in table number 4, table number 5 और table number 6 next is any amendment to table number 7 B2C में भी mistake हो सकती है एक लाग का sale है नब्य अज़र दिखा दिया table number 10 gives the taxpayer the opportunity to amend any incorrect information given in earlier periods table number 7 that is B2C table number 11 advance and advance adjustments तो आप सबको पता ही है कि advance पे tax अगर advance goods के लिए मिला है तो tax नहीं है लेकिन अगर कोई services के लिए advance मिला है तो जब advance मिलता है उसके ओपर tax लगता है तो अब्यस है कि अगर May 2021 में advance मिला है तो taxpayer table 11 में advance दिखाएगा और उस पे tax declare कर देएगा जून में जब वो invoice बनाएगा ये advance के अगेंस प्रिजूम जून में वो invoice बनाता है तो वो दो चीज करेगा एक तो वो invoice table number 4 में जाएगा प्रिजूम कर रहा हूं कि वो B2B invoice है और उसका दूसरा effect क्या होगा table 11 में वो tax को adjust कर देगा क्योंकि tax तो उसने April महिने में बर दिया है जब advance आया April 21 में तब उसके उपर tax उसने GSTR 1 table 11 में declare कर दिया अब जब वो जो महिने में invoice actually बना रहा है outward invoice वो महिने में table 4 में invoice declare होगा और simultaneously वो invoice के सामने का tax को table 11 में adjust कर देगा for the very obvious reason that he has already paid tax in April or declared tax in April table 12 HSN summary काफी taxpayers यह declare नहीं करते है इतने officers है मुझे बताईए आपने कितने GSTR 1 देके जाए HSN summary declare होता है है इस्पेशल है डीसी लेवल पर है हम लोग download करके click करके देखते वो डी एचेसेन का नहीं लेकिन काफी taxpayer करते है क्या हाँ हाँ डीसी लेवल पर जो भी है बड़े taxpayers वो करते इवन 1718 से ही शुरू से ही है है इस बड़ेशन का समरी आ जाता है अभी आपको simple example देता हूं एक किरयाना का दुकान होता है बंबे में किरयाना दुकान का भी टर्न और आंट दस करोड होता है पर उसके यह इतने में HSN होंगे कि आप भी धुंटे थक जाओगे तो इन दोस केसे इस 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 बिग प्रॉब्लम ओक्यूमेंट समरी डॉक्यूमेंट समरी में खली इन्वोइस सीरीज नहीं जाता है बहुत सारी चीज़े जाती है जो RCM का इन्वोइस बनाना है उसकी डीटेल यह डीटे अधिम्स के डीटेटेटेट इन्वोइस नहीं बना दे इस बिकम्स इंपॉर्टन इतना ही इन्वोइस अ महीने में बने तो ओके तो यह अमने एक ब्रॉद ओवर्व देख लिया कि GSTR 1 में क्या क्या जाता है let's go through each table now I'll be a little quick because we are almost at 12 o'clock and I am still going a bit slow but at this juncture if someone else then Madhvi Madam and Smita Madam who your agar bata saktai that how is the training going on sabko pasanddara hai anyone who's not what's the problem yes sir boti badiya tell me your name and then my name is Shivaji Nalbe from Jalgao okay sir boti badiya chal raha hai training koi dhikkat nahi hai okay aur itna is low rakhir sir kyunki kya hai bhot sara abhi humne pada hai lekin abho refresh boti achse tari se ho raha hai koi issue me yes sir boti achat hai chal raha hai aur aisa slow rakhir sir to kisab ko bhi samaj me a jae ga niyam every week a session lenge we'll do it on three days so that everybody at least justice hota training can it's not for the sake of it but sablog samaj nechiya kya chal raha hai yes sir exactly sir apka speed itna perfect arana to aise dimag kya chal raha hai okay okay thank you thank you so much sir okay thank you so much sir so abha haaam form ke andre ja raha hai ya haa pe harina qya dekhaa sir form ka overview dhee kitne tables a table number 4 se 13 table 123 mein aaf ka dealer ka name gst esse karke 13 tables hai abhi haam harry table ke anadar jatay Hai table number 4 b to b outward supplies उसमें दो-तीन सब कैटेगरीज है, टेबल 4A, जहां पर B2B आउटवर्ट सप्लाइज है, बट इसमें जहां पर supplier जो sale कर रहा है, उसका tax customer को बरना है, मतलब reverse charge आउटवर्ट सप्लाइज यहां नहीं आएगा, और e-commerce के थुरू अगर होगा है, तो वो भी आ नहीं आएगा, बाकी सब B2B सप्लाइज का invoice table details टेबल 4A में जाएगा, टेबल 4B में जितने आउटवर्ट सप्लाइज है, जिस पे reverse टेबल 4C में जाएगा, तो यह format समझाने में यह सब समझाना पड़ता है, लेकिन जब मैं actually form भरता हो ना, वहाँ तो yes no करना है, reverse charge yes no, तो इतना कुछ बाइफर्केशन नहीं करना पड़ता है, टेबल 4C में जाएगा, तो एक कॉलम रहता है, reverse charge applicable yes or no, e-commerce team है नहीं है, तो basically पूरा B2B register एक साथ जाता है, यह तो just format में आपको समझाने के लिए, we are going by the actual form, then when we go to table 5, जैसे मैंने आपको बताया, all interstate invoices of outward supplies, जो भी मेरी sale invoices interstate है, और जो मेरा customer महरास्ट स्टेट के बाहर है, और मेरा invoice value, invoice value का मतलब taxable value plus tax, total invoice value, डाईलाग के उपर है, उसका declaration मेरको अलग से करना है, यहाँ पे customer का GST in नहीं आएगा, क्योंकि customer registered ही नहीं है, B2C sale है, यहाँ पे सिर्फ invoice number होगेरा detail जाएगा, integrated tax और sales कितना है, वो जाएगा, rate wise जाएगा, so this is all about table number 5, table number 6, all your zero rated supplies, okay, invoice number, date, value, अब जब मैं यह shipping bill of export के number और date पे आऊँगा, तो आपको 90% या 80% cases में यह मिलेगा कि यह कोई बरता ही नहीं है, यह बरता नहीं है, कौन नहीं बरता है, जिसको refund नहीं लेना है, वो नहीं बरता है, जिसको refund लेना है, वो यहाँ बरेगा, क्योंकि इसके बिना refund process नहीं होता है, okay, so though we have tried to tell our customer that, क्योंकि क्या होता है, tax invoice बनने के बाद shipping bill generate होता है, तो ऐसा कही बार होता है, कि जो exports towards the end of the month होते है, उसका shipping bill next month आता है, तो GSTR 1 तो चला गया, अब वो जब shipping bill आता है, तब वो amend करो, यह करो, वो कोई करता नहीं है, but ideal situation is that, invoice level details के जड़, shipping bill जाना चाहिए, so as an officer, what care you should take, those tax payers when you audit and these details are not there, ask for them, once you ask for them, you will be able to correlate that, यह export है के नहीं, यह हम VAT regime में भी करते थे, export verify करते ही थे, okay, so यह बहुत ज़रूरी है, कि अगर कोई tax payers, अगर shipping bill है, तो आपको तो Icegate से data मिलता ही है, but if shipping bill information is not there, what will you match it with, so in those cases, it becomes important, so all your sales, which are not exempt sales, but which are zero rated, which are exports, supplies to SCZ and deemed exports, वो सबकी detail यहा जाएगी, अभी जो case में export on payment है, obviously integrated tax के कोलम में amount आएगा, और जो without tax है, LUT में है, वाँ tax amount 0 आएगा, IGST है आएगा, amendment, जो भी amendment manager से आपको main summary table में समझाया, जहाँ जहाँ taxpayer ने table 4, 5, 6 में invoice level information गलत दिये, और subsequent tax period में हो realize करता है, कि भाई मेरी से गलती हो गई है, और उसको अगत rectify करना है, तो यह can use table 9 to make rectifications to those invoice table details, okay. B2C small supplies, rate wise, place of supply wise, और interstate है, तो dialogue के नीचे होना चाहिए, ऊपर है तो table 5 में जाएगा, invoice wise, अगर B2C में कोई गलती कर दी, कोई भी period में, तो वो गलती सुधारने के लिए आपके पास table 10 है, taxpayer के पास, he can change the information that he has provided earlier, which was wrong and which he needs to rectify, nil rated, exempted, non GST, यह सब details, see what I did is, मैंने आपको पहले detail में वो, एक table में समझा दिया है, now I am going fast because I cannot go inside this, it doesn't make sense, that's why, that's the reason I am just showing you these tables, so that you relate to the summary which I gave you in the first picture, nil rated, exempted, non GST, यह सब की details यहाँ पे जाएगी, advances or advance adjustments, यह भी मैंने आपको समझाया, जो मैंने में advance हाया, ओके, let me ask you a question, April 21 में advance आया, और April 21 में advance के सामने invoice भी बन गया, तो यह table में जाएगा या नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, तो अगर advance और invoice सेम मन में बनता है, तो यह table में कुछ भी नहीं जाएगा, यह table में तभी जाएगा, अब जब next month में वह advance के सामने पूरा या पार्ट invoice बनता है, to that extent 11B में वह adjustment होगा, invoice table 4 में जाएगा और उतने ही amount का tax adjustment 11B में होगा, clear, और अगर advance adjustments या advance declaration में कोई mistake है, तो table 11 taxpayer को opportunity देता है to make rectifications, just like table 9, table 10 and table 11 gives you, allows the taxpayer to make adjustments for any mistakes that he has made in the past. HSN summary में, otherwise everybody knows. Sir, यह table 11B में जो entry आएगी वो previous period की advance की होगी ना, जो यह महिने में invoice generate हो गया है और वो adjust करना है तो, correct. Okay, sir. HSN summary आप सबको पता है that, HSN wise कितना sale हुआ है उस पर कितना tax है और ideally, जो भी मैं table 4 से लेके table. तेबल हे करा? जब आपर जबो, कड़ा साइड निया, जो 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 एड जो एड है, हम सबको पता है कि GSTR 1 में जितना sale declare हुआ है, HSN summary उससे टैली होनी चाहिए, जो taxable value है जो टेबल 4 में गया है, 5 में गया, 6 में कहीं भी गया है, लेकिन HSN wise आपको मालूम पड़ेगा sale कितना है, rate of tax सही है, तो till recently, HSN summary table 12 में यह rate of tax का column था नहीं, क्या होता था, कि जब हम taxpayer से data हमारे पास आता था, और हम tax को total taxable value से divide करते थे, तो कोई percentage आता ही नहीं था, कुछ बलता ही percentage आता है, उसके valid reasons भी हो सकते है, मानो को मेरा 100 रुपया sale है, और वो 18% वाला sale है, और वो पूरा मेरा export है, तो मैं अगर tax divide by taxable value करूंगा, तो 18% आई नहीं सकते है, obvious reason, so what now with this amendment, at least you can ask taxpayer, कि taxable value इतना है, मैं आतरा रुपया मारता हूं तो तैली होना चाहिए, so taxpayer will give you reconciliation, I am just telling you broadly, you have to go by books of accounts, it is just one more check point that government has put, otherwise people will HSN कहीं भी कुछ भी डाल देंगे, okay, so this rate of tax column is something new, and details of documents issued, there are various documents, section 31 पढ़ेंगे तो आपको आइडिया आएगा, बहुत सारे documents issue करने पड़ते है, और वो documents की series, कितने issue हुए, month wise, कितने cancel हुए, net issue कितने हुए, यह यहां पे taxpayer को declare करना है, so with this, we have completed GSTR 1, मेरा timing approximately मैंने सोचा था, एक गंटे में खतम करूंगा, हमारे पास और एक गंटा है, so if Mr. Makrandh is there, should we take a 10 minutes break now, or should we? Yes, yes, no problem. Can take 10 minutes break? Yeah, sure. So we'll join in 10 minutes. Okay. Yeah. Okay. I don't wanna come, should we take this one? ould we go 15 minutes break? 2 or werovina. Sure. How's your hand that's going? Oh, have fun? Thank you. Good morning. U कि अपना नाम बता के आप आगे क्वेरी पुछी ओके अपरिल के मांत में मुझे कुछ इनवाइस चुट गए है तो मैंने आमेंडमेंट में करना है या जून में भी कर सकता हूं अब जून जुलाई ऑगर्स सप्टेंबर उक्टोबर नेक्स्ट यहर के सप्टेंबर तक कर सकते हैं इन्फैक्ट इस्टन करेक्टिड इन्वाइस डिकलेर करने के लिए कोई टाइम लिमिट ही नहीं कि अब कभी भी डिकले कर सकते हैं लेकिन सब्टेम्बर ऑफ फॉलोइंग यहर अगर हम लोग 21 की बात कर रहे हैं सब्टेम्बर 22 के बाद अगर डिकले हुआ तो सामने वाले के टुए में दिखेगा या नहीं दिखेगा वो थोड़ा क्वेस्चन हो जाता है कि क्योंकि तुए फ्रीज हो जाता है कि क्योंकि प्रॉंटिंग भी प्रॉपर दी हो जाएगा बैलंचीर ओडिटेरिया सब रिपोर्ट्स रहेंगे वो भी हो जाए हो नहीं तकते है वो भी इशु आ जाएगा ना करेक्ट कि यह और एनिवन ऐल्स आप पूछिए ऐसे क्वेस्चन पूछेंगे तो सब कोई थोड़ा बेनिफित होगा उसते कि यह ऐसे होता है नेक्स्ट यह फाइनशियल यह मतलब आफ्टर सप्टेंबर वेगरा भी डिकेर करते लोग करते ना मेंडम ठीक है तो आइप रिजियूम कोई क्वेस्चन नहीं मतलब मैं बड़ बड़ एलेक्टर ले रहा हूं सब को समझ रहा है देट्स रूवाइब अप्सुलूटली टूट्व तो यहीं सिच्वेशन बाद में प्रेशन नहीं था कि तुए में नहीं दिखा तो यहीं सिच्वेशन बाकि यह विए कि अधिशन अभी सत्रा अठाम है एक्षन सिस्टीन में सब्सक्राइब कोई कंडिशन नहीं था कि टुए में नहीं दिखा तो प्रेट नहीं मिलेगा एक्षन कि अधिकर ना थे लिखने अगर 13 अप्रेल 19 के बाद में जो अपलोड कि एज़ांगे सप्लेयर की तरफ से उसका क्रिडिट नहीं मिलेगा है सफ नोटिफिकेशन नहीं है सर इस नोटिफिकेशन है इनफेक सप्टेंबर 18 या उप्लोड का एक प्रेस रिलीज है जो गुलत आप 17-18 का असेस्मेंट कर रहें और रहें किसी का स्कूट रहें करें और वह उसके सप्लायर ने डेड़ साल बाद इनवोईस अपलोड किया पर अप्लोड करने के लिए उस को सप्लायर ने अप्लोड करें तो अबी आप क्या करेंगे आप सेक्शन 16 में जाएंगे हां वो तो अब नोटिफिकेशन है वो तो हम डिसालाव करेंगे दू कि नोटिफिकेशन है तो आपके पर दॉक्यूमेट होना चीए, टैक्स इन्वोईस, मैं रिसीवर के पॉइंट ओफ यू से बोल रहा हूं, रिसीवर के पॉइंट ओफ यू से उसने इंपूट क्रेडिट लिया है, आप उनके ऑफिसर हो और आप उसको डिसलाओ करने जा रहे हैं, तो आपको पेले सिफ़ें। तो आपको पहले सिफ़ें। Sir, hello. Yes, madam. Ranjana Deshok बोल रही हूं मने लातुल से. Yes, madam. Sir, actually 16 section में amendment हुई है, जिसमें ये clause इंसर्ट किया गया है कि.. मैं उसी पे आ रहा था कि वह clause अभी प्रॉस्पेक्टिव है, सत्रा आटर को अपलाई नहीं होगा हूं. नहीं वह सत्रा आटर के लिए ही amendment है, स्पेसिफिक. नहीं अभी ये जो 2021 के बजेट में amendment आया ना कि क्रेडिट क्लेम आप तभी कर सकते हैं जब 2A में दिखेगा, वह amendment अभी आया है. नहीं सर ये जो आरवन फाइल विदिन टाइम करना चाहिए तभी लिए ITC मिले का ये के वल 1718 फैनाशल ये के लिए स्पेसिपिक अमेंडमेंट मेंट है सर्फिक्षिक्शन. नो अमेंडमेंट कुछ और था अगर मेरा एक चोटा रिक्वेस्ट है, हम लोग सेशन को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, सेशन के बाद अगर आप फोन करेंगे तो भी केंडिस्कॉस दैट या या ठीक, थैंक यू. वोगे. So, we'll go to GSTR 3B, that is monthly return, again, जैसे हमने GSTR 1 के लिए statutory provisions पढ़े थे, वैसे हम 3B के लिए भी statutory provisions quickly पढ़ लेते हैं, So, what does section 39 say, return file करना ही का obligation taxpayer को section 39 cast करता है, Every registered person shall, for every calendar month, furnish a return in such form and within such time as may be prescribed. So, जैसे मैंने आपको बोला section अमेचा बोल देगा return file करना चाहिए, return concept form में file करेंगे तो हमको rule पे जाना पड़ेगा, तो rule 61 बोलता है, at rule 61 में monthly return should be filed in form GSTR 3B. Again, वो section का जो proviso है, वो further यह बोलता है, The government may have notification, notify certain class who shall furnish a return every quarter, subject to conditions and restrictions. तो हमारे पास एक QRMP का notification है, जो बोलता है 3B कुछ लोग quarterly file कर सकते है, तो नोटिफिकेशन पर अभी नहीं जा रहे है, Because it's not our subject, it's a QRMP scheme. I am just showing you that 3B may be filed monthly or quarterly. फिर subsection 7 क्या बोलता है, Every registered person who is required to furnish a return under subsection 1, shall pay to the government the tax due as per return not later than the last day on which the return is required to be filed. तो यह subsection इतना ही बोलता है कि अगर आपको monthly return file करना है, तो वो return file करने से पहले अगर कोई tax liability cash में है वो आपको pay करना है. और उसका proviso क्या बोलता है? Provided that every registered person furnishing return under proviso to subsection 1, मनलब जो quarterly filer है, shall pay the tax in such form and within such time as maybe prescribed. तो वो जो QRMP scheme में है, PMT 6 में every month tax बरो 35% बरना है यह वो, मैं उसमें नहीं जा रहा हूँ, because we are not discussing QRMP scheme. So I am just saying that subsection 7 बोलता है कि अगर आप return file कर रहे हो, जैसे VAT में payable return file करते थे, GST में payable 3 भी file नहीं हो सकता है. Because subsection 7 says that आपको अगर return file करना है, उसमें जो tax due है, वो tax आपको बरना है. हाँ, अगर आपको quarterly 3 भी file करने का option है, तो भी आपको tax तो मन्तली जमा करना है, PMT 6 में. अनलाइन लॉग इन करेंगे तो दिखेगा कि आपको quarterly फाइलर हो क्या, आपको PMT 6 में file करना है क्या. तो टैक्स तो मन्तली फाइल करना है. हाला कि अभी लास्ट कांसिल मीटिंग्स में इसा लग रहा है, आइएफफ में invoice भी मंतली अप्लोड करना है, तो उस्कीम की value कम हो जाती है. Okay. So, let's go to the form. जैसे हमने GSTR 1 का form देखा था, ऐसे 3B का form देखते हैं. तो 3B के form में comfortable है, क्योंकि 3B का form summary चलन है. जैसे हमारा BST में चलन रहता था है, इतना value इतना tax काता है. लेकिन, sales side पे उसका detailed invoice level यह वो details taxpayer ने GSTR 1 में अल्री फाइल कर दिये. 1 पहले आता है, 3B बाद में आता है. Okay. Table 3.1, details of outward supplies and inward supplies liable to reverse charge. मतलब जो जो supply पे मुझे tax बरना है, जो मेरी gross liability है, वो में table 3.1 में declare करूंगा. First, A, outward taxable supplies other than zero rated, nil rated and exempted. मतलब जितने outward supplies पे मेरे को tax बरना है, वो यहां आएगा. Outward taxable supplies, B, outward taxable supplies zero rated. जितना मेरा zero rated है, चाहे मैं उस पे on payment कर रहा हूं या without payment कर रहा हूं, में दोनों 3.1 B में आएगा. C, other outward supplies, nil rated exempted, वो C में आएगा. B, inward supplies liable to reverse charge. मतलब जहां मुझे किसी ने sale किया है, और उस पे मुझे tax बरना है reverse charge में, जैसे transport पे है. तो वो amount, तो आप देखेंगे कि A, B, C और E, सब जगा sales side का detail आ रहा है. B, A की clause है, जहां पे purchase, मतलब expense side का detail आ रहा है. E, non GST outward supplies, petrol वगेरा जो है, जिस पे GST लगता ही नहीं, वो table 3.1 E में आएगा. तो यह बन गई मेरी total liability. मतलब in short, अगर मैं value wise जाओ, तो 3.1 A से लेके E, मैं जो taxable value आएगा, minus table 3.1 D inward supplies की value आएगी, अगर यह मैं plus minus करता हो, तो मेरे GST R1 से ideally होना चाहिए. अगर कोई mistake नहीं किया है, taxpayer ने, तो 3.1 A, B, C और E, इसका total मेरे GST R1 से टैली हो जाना चाहिए. Broadly everybody agrees what I am trying to say. Yes sir, we agree. Now we will go to next table. 3.1 ने जो जो डिकले किया है, आउप उप्वाइश की अबाव, details of interstate supplies made to unregistered person will be declared. यह एक piece of information है, इससे liability effect नहीं होता है. Okay, that is 3.2. Table 4, very important और एकदम ध्यान से आप सुनियेगा. Table 4 का चार पार्ट है. 4A, 4B, 4C और 4D. Okay, 4A में total input credit जाता है. 4A में जो गया है, उसमें सी क्या reverse करना है, वो 4B में जाएगा. और 4A माइनस 4B का जो mathematics होगा, A माइनस B, वो 4C में auto-populate होगा. Clear? याद तक तो कोई confusion ही नहीं. 4D. समझो, मैंने restaurant में खाना खाया है, उसका bill है. उसका credit as per section 17.5, inadmissible है, ineligible है. वो 4D में जाएगा. पर जो electronic credit ledger में जाएगा, वो सिर्फ 4A माइनस 4B, जो 4C में आता है, वो ही जाएगा. अब ही हम एक example लेते, purchase register में total credit 100 रुपया है. उसमें सी 10 रुपया credit ऐसा है, जो restaurant का खाने पीने का है. तो eligible credit 90 रुपय है. taxpayer ने क्या किया? 4A, column number 5, उसने 90 रुपीज दिखा दिया. और 4D, column number 1, as per section 17.5 में 10 रुपया दिखा दिया है. अभी इसका 3B लेके आप बेठे हैं, आप assess कर रहे हैं, scrutiny कर रहे हैं, audit कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं. आपको पाता नहीं है, total credit 100 रुपया है. तो as an officer, आप 90-10 करोगे या 90, allowable credit है, what will be your approach? 90-10, 90 allowable credit, 90 allowable credit, और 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 बी किसी नी कुछ बताया है. 90-10, 90-10 जिसने बोला, sir, आपका नाम? मेरा नाम संतोश में, सार है, हारांगा बाद. संतोश सर, आपने 90-10 बोला, लेकिन उसके पहले मैंने आपको बोला था, total credit 100 रुपया है. तो जब मैं कोई credit, column number D1 में लिख देता हूं, 10 रुपया, तो संतोश जी आप ये चीज समझ जाएं, कि वो 10 रुपया electronic credit ledger में जाती ही नहीं है. क्रेडिट लेजर में 90 रुपया ही जाता है, तो उसके पहले जो मैंडम ने बोला, that my allowable credit will be 90. आप जब purchase register देखेंगे, input ledger देखेंगे, तो 100 रुपया दिखेंगा, 100-10, 90, credit ledger, electronic credit ledger में 90 गया है, तो मेरा आपको, what I am trying to explain is, जो भी column number 4D में दिखाते हैं, उसका effect electronic credit ledger में जाता ही नहीं है, तो आपको उसको दुबारा disallow नहीं करना है, अभी इसका अलग धंग से representation देखते हैं, ठीक है, 4D को भूल जाते हैं, taxpayer ने क्या किया, all other ITC table number 4, column number A, sub column number 5 में 100 रुपया दिखाया, और table number 4B में, others में 10 रुपया दिखा दिए, अभी भी उसके electronic credit ledger में क्या जाएगा, 100-10, 90, तो जब आप किसी का purchase register, ITC register, statement of invoices verify करते हैं, आपको यह ज़रूर देखना है कि उसके electronic credit ledger में finally क्या गया है, उसका representation अलग-अलग हो सकता है, कई लोग 100-10 दिखा रहे हैं, कई लोग 90 उपर दिखा के 10 नीचे इनलिजिबल में दिखा रहे हैं, तो वाइल assessing a case, you should know to read table number 4, that is what is important, okay, अभी table number 4-A में, सबसे पहला है import of goods, इसमें कोई problem नहीं है, अभी तो यह 2-A में भी आ रहा है, okay, फिर import of services, जो reverse charge में है, फिर 3 नंबर पे invert supply is liable to reverse charge, मतलब जो import of service नहीं है, लेकिन जो local party का reverse charge है, ट्रांस्पोर्ट है, sponsorship है है, वो 3 में आएगा, invert supplies from ISD, input service distributor है, और जो taxpayer का assessment आप कर रहे हैं, उसको यह ISD से क्रेडिट आया है, वो 4-A4 में आएगा, और all other मतलब जो B2B invert supplies है, वो table number 5 में आएगा, तो broadly, यह आपका classification हो गया, लेकिन आप समझे कि यहां आपको purchase register नहीं मिल रहा है, as an officer, आपके पास सिर्फ GSTR 2A, और आपके पास जब आप taxpayer से आप मंगाएंगे, तो ITC register, purchase register, expense register जो भी नाम देएंगे, ITC register आपको देएगा, आपके पास अभी तीन चीज़ है, ITC register, GSTR 2A, और 3B, आपको एक तीन चीज़ में खेलना है, आपको दो चीज़ करना है, एक तो आपका जो ITC register है, अपके बेज आपका ITC register रहेगा, 2A बुल जाए, 3B बुल जाए, taxpayer बोल रहा है कि मेरे register में इतना credit है, यह मेरा ITC register है, वो ITC register में सी, पहले आपको identify करना है, कि कितना credit allowable नहीं है, 17.5 या जो भी हो, क्योंकि वो ITC register में सब credit रहेगा, वो करने के बाद आपको compare करना है, कि अगर ITC register में इतना है, तो 3B में कितना लिया है, तो आपका एक exercise complete हो गया, में जो input credit है, माइनस जो disallowable credit है, net credit उसके electronic credit ledger में गया है, मतलब buy and lage उसने legal mistake कुछ भी नहीं किया, अभी आपका next step क्या है, उसके ITC register में जो credit है, उसको आपको 2A से compare करना है, फिक है, यह दूसरा aspect है, दोनों को confuse मत करिए, जब आप compare करेंगे, तो एक एक invoice compare मत करेंगे, ITC register को आप अभी आप सबको Excel सीखना पड़ेगा, आप जब पाइवर्ट करेंगे, तो आपको 10 number wise आपको मिल जाएगा कितना credit है, अभी जो credit उदर लिया गया है, और जो credit 2A में दिख रहा है, उसमें क्या mismatch है, ये दोनों separate exercise है, ये दोनों को mix मत करिए, ठीक है, 2A में नहीं दिख रहा है, तो problem है, 2A में नहीं दिख रहा है, उसके reasons आपको find out करने पड़ेंगे, हो सकता है, उसके supplier ने team number गालट डाला था, उसने tax भी बढ़ा है, तो at least past period के लिए, क्योंकि 2A में नहीं दिख रहा है, तो आप credit disallow कैसे करेंगे, सामने supplier ने tax बढ़ रहा है, इनके पास invoice है, सब कुछ है, service मिला है, goods मिला है, सब conditions section 16 के fulfill हो रहा है, तो anyone has question over here, Generally sir, हम लोग के हां पर जैसे 2A 2A डिशला हो रहा है, बोल रहेने है, वैसे नहीं होता है, क्यूकि एक तो रिपंट के cases monthly होते है, तो application भी बार में हाता है, तब अगर quarterly initial phase में था, quarterly match हो रहा है, तो उसके application करने शुरू हो गए अभी, लेकिन initial phase में 2A की वजए से थोड़ा से problem था, लेकिन वो quarterly जैसे return, मतलब जिनको पता चलता है, कि quarterly कितना match आने वाला है बाद में, तो उतना वो वेट करके application file होते है, मतलब ad hoc ऐसे 2A mismatch है, इसलिए disallowed नहीं होता है कोई claim, और बाकी अगर audit है तो वो पूरा yearly देख लेते हैं, audit तो अभी शुरू हो गया है, तो मतलब ऐसे draw हो नहीं रहा है, वैसे factual में देखा जाए तो 2A की वजए से, ठीक है, मतलब broadly और किसी को question है, madam, आप बोलते हैं, लेकिन इतने अभी तो और participants 154 हो गए, काफी लो गए, सुभे से, तो मैं चाहता हूं कि अगर बाकी रीजन से भी मुंबई चोड़के, अगर बाकी रीजन से भी कोई अगर contribute करता है, तो we can have a better session. इस table 4 बहुत important है, table 4 क्योंकि जब मैं 9 और 9 से पर जाओंगा ना, तो अगर आप 3B का table 4 नहीं समझेंगे ना, तो 9 9 से भी आप नहीं समझ पहेंगे. So, मेरा request है कि अगर किसी वो कोई question है, मैंने बहुत simple example से आपको समझा है, अगर किसी वो कोई भी question है, आप interrupt करिये, कोई दिकत नहीं है. Okay, I think कोई question नहीं है, तो या तो मैं बहुत ज्यादा confused कर रहा हूं, या तो मैं बहुत ज्यादा clear हूं. Okay, next, value of exam, nil rated, non-GST, inward supplies, अभी मेरा experience जो रहा है, काफी officers यहां confused हो जाते हैं कि यह तो exempt है तुमारा sale, यहां detail sale का नहीं जाता है, यहां detail purchase का जाता है, expense का जाता है, यहां detail purchase का जाता है, यहां detail purchase का जाता है, expense का जाता है, जैसे electricity का खर्चा कितना हुआ मंतली, तो interested supplies के अंड Okay, exempt supply, electricity, यह table किसी ने बहरा नहीं बहरा है, उससे ज्यादा फरक नहीं पड़ता है, लेकिन बहरा है तो इसको sales के साथ confuse मत करो, यह exempt sale के लिए नहीं है, exempt purchase के लिए, और payment of tax, अपका tax gross payable कितना था, कितना ITC से बहरा, कितना cash में बहरा, यह सब bifurcation अपने आप आ जाता है, इसमें ज्यादा कुछ, don't have to use your mind or apply your mind, इस सब automated है, और system based है, system गलत करना ही नहीं देता है, So with that we have seen form 3B, बहुत चोटा सा form था, due date for filing 3B, 20 तरीक है, और monthly filers, और quarterly है, depending on कौंसे state में located है, 22nd or 24th है, okay, और जो quarterly filers है, उनको 25 तरीक तक अपना tax, first 2 मेने का tax है, और जमा करना है, simple है, there is nothing much to discuss in this, Now what is GSTR 2A, can any participant actually tell me what is GSTR 2A, can someone explain to me, कि 2A क्या है, Autopopulated matching report of ITP, Smita Madam, Smita Madam, sorry, but you are okay, no problem, अगर अभी किसी ने answer नहीं किया, believe me, मैंने जितने refund के assessment किया, मुझे, I have had hard time to explain to the officers, because officers do not know certain things, and believe me, मैंने जितना देखा है, that there are certain officers who are really good, and for the simple reason that if we are making effort, you know, department is making effort to train officers, it is for the good of, as sub communication online हो रहा है, मैंने अभी दो तीन refund किया है, मैंने ओनलाइन सब्मिट किया है, online email किया है, सब पॉसिबल है, but अगर officer 3B और 1 नहीं सम्झेगा, तो person has to come physically, and even after that, it becomes too difficult for you to, you know, explain to him or her, so let's use these training sessions best to clear what we are going through in our day-to-day interaction with taxpayers, let us, we will also enjoy doing the work, अच काम करने में मजा जितका बाएगा, जब, simple things do not become roadblock, if simple things become roadblock, then it's a problem for the officer, because उसको काम करना खतम लेकिन उससे नहीं हो रहा है, if the roadblock for the taxpayer के मैंने सही किया है, तो भी officer समझ नहीं पारा है, so if more questions come, dynamic, when I say dynamic, it means ever changing, जो sir ने word यूज किया, आवाज साभ ने जो word यूज किया, real time, उसके साथ मैं और एक करेक्टरिस्टिक साइड कर रहा हूँ, it is also dynamic, dynamic meaning it can change, चलो, academically ली देख लेते हैं, 2A के चार पार्ट है, पार्ट अ में GSTR entries कहां से आती है, GSTR 1, IFF, GSTR 5, non-resident dealer जो फाइल करता है, पार्ट B में IHD की क्रेडिट साती है, पार्ट C में TDS और TCS की क्रेडिट साती है, और पार्ट D में, इंपोर्ट का जो IGST कस्टम के थरू आता है, वो पार्ट D में दिखता है, एंड 2B, April, May और June का GSTR 1 मेरे supplier ने फाइल नहीं किया था, उसने एक साथ फाइल कर दिया, June के ड्यू डेट के पहले, मेरा supplier, monthly GSTR 1 फाइल करना उसका काम है, और उसने default किया, उसने monthly GSTR 1 फाइल नहीं किया, उसने April, May, June, तीनों GSTR 1 उसने, June के ड्यू डेट के पहले फाइल किया, विच इंप्लाइज वाट, उसने GSTR, April का GSTR 1 लेट फाइल किया, May का GSTR 1 लेट फाइल किया, लेकिन June का GSTR 1 उसने, टाइम पे फाइल किया, जो एप्रिल का GSTR 1 उसने लेट फाइल किया, उसका reflection उसके recipient के, मतलब मेरे, मेरे supplier ने लेट फाइल किया, मेरे एप्रिल के टुए में दिखेगा, फिर May का GSTR 1 जो उसने लेट फाइल किया, उसमें जितनी invoices थी, वो मेरे May के टुए में दिखेगी, और June का June में दिखेगी, लेकिन, यह तीनो मन्त का, invoice reflection, मेरे June के 2B में दिखेगा, Okay, everybody understood, meaning to some extent it is important, you have to understand what's the difference between 2A and 2B, 2A डाइनमिक है, वो अपने अपने, मन्त में जाके बैठ जाएगा, लिकिन 2B static है अगर किसी ने late 1 file किया है तो last due date से यह due date तक कि जो 2B बनेगी ना उसमें दिखेगी anyone has a question here I have very simple diagram से explain किया है there is nothing very complicated if anyone has a question then we can take up so I'll just go ahead now let us discuss some common errors which we have seen what taxpayers do okay abhi may chao ga ka koi ek participant question पड़े और वोई उसका probable answer मुझे दिखाए अगर मकरंग जी या कोई भी जो coordinate कर रहा है ना वो किसी का नाम ले लेकर पूछ सकता है क्या questions yes sir hello slide पर जो दिख रहा है अगर आप किसी participant से पूछ सकते है क्या question और वो अपना answer देगा अगर अलो या फिर आप चाते हो मैं प्रसेड परिश पूण यह पूणी तरही आंसर देगा प्रीज वाल्वी साथ का बगा वाल्वी साथ का ट्रेनिंग मने अगा वाल्वी जय दॉख अगा लोई अतुल लापकर अर्थी मुले कोई तरी जया अंसर अश्वीन याम ले अलो मकरण जी आई लाइल गोएड मुझे तो फॉस्ट क्वेस्टिन इस विल जी एस्ट एर वन अगरी तरी अल्वेज भी उसका अंसर जरूरी नहीं है पोटल पे कंपरेटिव टेबल होता है जैसे हमने अंडरेड नाइन्टी और टेन का एक्जेम्पल लिया एप्रिल में टेन दिखाया थी बी में शायद अंडरेड दिखाया होगा तो एप्रिल के थी और वन में डिफरेंस यह अग्री करेगा टेक्सपेर अगर डंग से कंप्लाइंस करता है तो वन और त्री भी आरवन और आर्टी भी हमेशा अग्री होना चाहिए पट जरूरी नहीं है क्योंकि मिस्टेक्स हैपन अभी कई बार क्या होता है कि मारस्ट में एक सेज है आवर ओएश ? का सप्लाइर भी मारश्ट में है ह। तो आई जी एस्टि के सेक्शन 8 के इस थाप से यह जो सप्लाई कि मारश्ट का सप्लायर मारस्ट ने कर रहा है को इंटर स्टेट सपलाई हो जाते हैं अलाकि सप्लायर और कस्टमर से दोनों का टिन नंबर 27 से चालू होगा लेकिन वो IGST लगाएगा इस में अमने क्या देखा है कि कस्टमर टैक्सपेर जब बनाता है सेल का तो देखता है 27 टिन नंबर है अपने 3D में बिल में वो CGST, SGST लगा देता है लेकिन जब वो GSTR 1 अप्लोड करता है तो वो अटोमेटिकली वहां पर IGST पिकप कर लेता है क्योंकि उसको पता है कि यह 10 नंबर SCZ taxpayer का है सो कभी-कभी आपको यह मिलेगा कि tax में difference होगा, taxable value tally हो जाएगा लेकिन IGST कम दिखेगा और CGST, SGST ज्यादा दिखेगा तो इस वन कॉमन अर्रोड भी इतना नहीं होता होगा बट फिर भी पॉसेबल है अगर कोई SCZ unit supply करता है उसमें bill of entry file होती है, इंपोर्ट के जैसे तो वो आपके 2A में table part D में दिखेगा वो आपके B2B में नहीं दिखेगा, tax invoice भी issue होता है लेकिन SCZ से अगर कोई mal clear होता है तो वो bill of entry में होता है इसका IGST bill of entry में pay होता है और 2A में भी हो part D में दिखेगा फिर मैंने आपको table 4 में सम्झाय है वो ineligible credit कहां दिखाया है, कहां नहीं दिखाया है तो taxpayer कभी-कभी एक consistent approach नहीं रखता है ineligible credit 100-10 दिखाना है, या 90 और 10 अलग-अलग दिखाना है कभी 100-10 दिखायागा, कभी 90 इदर 10 नीचे दिखाया तो वो भी आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए वाइल reconcile के टेबल अलड़ी मैंने आपको सम्झाया था क्रेडिट नोट issue करने के लिए एक time limit दी गई है section 34 में तो वो time limit के बाहर credit notes शायग system pickup कर ले क्रेडिट नोट सब्टेंबर के बाद issue नहीं हो सकती है 21 22 की जो invoices है उसके credit note सब्टेंबर 22 के बाद issue नहीं हो सकते है सेम वे 2021 के जो sale invoices है उसके credit notes सब्टेंबर 21 के बाद issue नहीं हो सकते है तो यह आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कभी-कभी वेंडर को goods रिटन हो गय है तो एक्चुली वो credit note वेंडर को issue करना चीए लेकिन गलती से sale में दिखा दिया तो ITC लेने का time निकल गया और sale ज्यादा दिखा दिया तो यह चीजे आपको थोड़ी ध्यान दखनी पड़ीगी बुक्सप अकाउंट से रिकंसाल करेंगे तब आपको त्यान में आएगे विद इस I think मैंने broadly आपको 1 और 3 भी समझा दिया है this is the base with which हम लोग 9 समझेंगे मैं मकरण जी से पूछ के confirm करूंगा we will do 9 alone and then we will do 9C separately तो तीन सेशन में आपको काफी समझा जाएगा exactly के 9 3D और 1 से कैसे आता है so with this thank you very much it would have been better अगर ज्यादा लोग participate करते हैं so next time it is my wish that more people interact with this I have my session thank you very much yes Makranji thank you thanks a lot Chirak sir अपने जो कहां की जादा पार्टिसिबंटोगे तो अच्छा है it's really good but what happens this MS teams has some limitation of the number of participation also that it goes about 240 no so we get a lot of disturbance in network connectivity and all okay so this is a limited participant है to session both smoothly chala and of course your knowledge अपका जो style express करने का उसके वज़े से बहुत ही interesting session हो गया and सबका रिमार्स आपको सामने सामने या रहा है को feedback पीछे देने के जरुवत ने सामने बहुत अच्छा feedback आया है so thanks a lot again sir and look coordinate करके उसका second third part जो भी होगा as soon as possible अमलोग आरेंज करेंगे कोड़ा काई बोलाइचे का अजुन गांधी मैडम सुर्योशी मैडम hello एक्षेसाट पाई की आमे दोना स्लोकान ने बोल्ला हो तुमन कदाचित मेहतासर महना तस्तिल की है जासतो पार्टिसिपेंट असने प्रिक्षा तैन्सा प्रिक्षा सेल की